Craft and Beauty707 में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैंने lippan आर्ट बनाया है फ्रॉम बिगनर्स के लिए, जिसको इसके बारे में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है। मैंने एमडीएफ बोर्ड लिया है, आप कोई भी कार्डबोर्ड ले सकते हो और उस पर आप अपने मनपसंद का डिज़ाइन ड्रॉ कर लें। उसके बाद मैंने ये फेविक्राइल मोल्डेड क्ले लिया है, जो दो होते हैं, इसमें एक रेजिन बेस, एक हार्डनर होता है। मैंने इसे हाफ हाफ यूज़ किया है। इसे पूरा नहीं करना क्योंकि ये जल्दी ड्राई हो जाता है और ये हार्ड हो जाता है, फिर डिज़ाइन नहीं बन पाता। इसके बाद हम दोनों
दोनों को अच्छे से मिला के कोई भी प्लेन सरफेस लेके उसके ऊपर पाउडर का छिड़काव करना है ताकि ये चिपके ना, क्योंकि ये बहुत स्टिकी होता है और ये राउंड भी नहीं हो सकता। फिर आप कोई प्लेन चीज़ ले लीजिए, मैंने टाइल्स का टुकड़ा लिया हुआ है। इसे हम लंबा करते जाएँगे, ऐसे राउंड राउंड करते करते हर जगह से हमें इसे टाइल्स से ऐसे राउंड राउंड करते रहना है ताकि वो कहीं से मोटा पतला ना रहे। इक्वली हमें इसे, इसकी जो थिकनेस है वो रखनी है। आप थोड़ा थोड़ा क्ले लेके ही आप इसे राउंड राउंड कीजिए, आपको ज़्यादा लंबा बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। आप हाफ हाफ लेके भी आप उसे राउंड राउंड कर सकते हैं। तो आप इसे जब आपका ये बन जाए तो आप उसे थोड़ी देर ऐसे रख दीजिए ताकि आपको डिज़ाइन बनाने में दिक्कत ना आए। तो मैंने इसे हर हर जगह से इसको मैंने टाइल्स के टुकड़े से ऐसे राउंड राउंड किया है ताकि वो जो इसकी जो गोलाई है वो हर जगह से बराबर रहे। कहीं से भी आपको ऐसा लग रहा है कि वो मोटा है या कहीं से अनइवन लग रहा है तो उसे आप इसे टाइल्स के टुकड़े से इसे राउंड राउंड कर सकते हैं। हम हाथों से करेंगे तो हाथों से प्रॉपर वो हमारी जो वो थिकनेस है वो नहीं बन पाएगी, इसलिए हमें कोई प्लेन सरफेस लेकर उसे हमें ऐसे बनाना पड़ता है जिससे उस पर अनइवन नहीं, हमें इक्वल ही चाहिए। अब मेरा ये बन गया। अब मैंने जहाँ पे डिज़ाइन बनाना है, मोल्डेड क्ले का जो मैंने यूज़ करना है, वहाँ पे मैंने ग्लू लगा लिया है उस डिज़ाइन पे, उसके ऊपर, और उसे धीरे-धीरे हाथों की सहायता से लगाना है। अब मेरे पास कोई टूल्स तो नहीं है, बट मैंने नाइफ़ का यूज़ किया है। अगर आपके पास कोई टूल्स है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं, बट मेरे पास नाइफ़ है। उसे बीच में कट करके और जो उसका दूसरा भाग था वो उसे आप ऐसे ही उसको यूज़ कर सकते हो जिससे वो हमें नोक मिल जाए उस फ्लावर का। और इस टूल्स के ज़रिए ही आप उस डिज़ाइन को उस गोंद के ऊपर अच्छे से करके आप डिज़ाइन को कवर कीजिए।
ग्लू कहीं भी लग जाए पर आपको उस अपने टूल्स के ज़रिए उसको डिज़ाइन के ऊपर उसे अच्छे से बैठा देना है ताकि वो डिज़ाइन हमारा अच्छा लगे, ना कि टेढ़ा मेढ़ा लगे। तो आप देख सकते हैं मैं कैसे नाइफ़ से उसको कट करके उस डिज़ाइन को मैं उसका नोक कैसे बनाना है, उसको कैसे चिपकाना है, तो आप उसे देख सकते हो। तो आप अपनी फिंगर्स से और टूल्स की सहायता से आप इस डिज़ाइन को अपने अच्छे से कवर कर सकते हो उस ग्लू के ऊपर और डिज़ाइन के ऊपर। कैसा भी डिज़ाइन हो, मुश्किल हो, हार्ड हो, लेकिन आपको अगर आप फर्स्ट टाइम बनाना चाहते हो तो आप पहले इजी इजी डिज़ाइन लीजिए और इजी डिज़ाइन के ऊपर ही lippan आर्ट करना सीखिए। क्योंकि जहाँ तक मैंने सीखा है, मुझे भी थोड़ा मैंने इजी पहले बनाना शुरू किया, फिर उसके बाद थोड़ा ऐसा डिज़ाइन लिया है और धीरे धीरे मैंने बनाना सीखा। और देखिए मैंने फिर ऐसे ऐसे करके मैंने सारे डिज़ाइन कवर किए। और डिज़ाइन कवर करने के बाद इसे थोड़ी देर आप इसे सूखने दीजिए। सूखने के बाद हम इसमें नेक्स्ट स्टेप करेंगे। और आप डिज़ाइन करने के बाद इसके ऊपर आपको अगर कुछ और डिज़ाइन इसके ऊपर आपको करना है तो आप कर सकते हो, बट मैंने जहाँ मुझे प्लेन अच्छा लगा प्लेन किया। और जहाँ पे मैंने उसको लगाने के बाद आप टूल्स से या किसी भी पेन के सिक्के से आप रिफ़िल से उसके ऊपर अगर आप डिज़ाइन करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। तो डिज़ाइन अनइवन ना लगे इसलिए आपको अपने मैंने नाइफ़ से उसको सही करके उसको अच्छे से अपने डिज़ाइन के ऊपर बिठा देना है। तो मैंने ऐसे नाइफ़ से मैंने ऐसे कट कट करके डिज़ाइन कर दिया था और इसको फिर सूखने के लिए रख देंगे। ये मेरा डिज़ाइन पूरा कवर हो गया। अब हमें इसमें क्या करना है, इसमें वाइट पेंट करना है। एक्राइलिक पेंट था मेरे पास, मैंने वही किया इसलिए ताकि वो जो कलर है वो हमारा अच्छे से इसके ऊपर आ सके, क्योंकि ब्राउन के ऊपर भी फिर वो कलर नहीं नज़र आएगा हमारा। अब मैंने इसमें कलर किया है। कलर भी आप ऐसे करना जो कोने कोने में अच्छे से उसको पहुंच सके। आप देखिए जब वो मेरा सूख गया तब मैंने जो आउटलाइन है इस पर जो हमारे पेंट लग गया था तो हमने इसको आउटलाइन को वाइट पेंट से कवर किया है एक्राइलिक कलर से, ताकि वो डिज़ाइन हमारा जो आउटलाइन है वो अच्छे से दिखे, सुंदर दिखे।
अब मेरा ये सूखने के बाद अब मैंने इसमें मिरर लगाने की तैयारी की। पहले मिरर आप लगा के चेक करें, ना कि पहले ही ग्लू करें, पहले आप देख लीजिए। तो मेरे पास ये कुछ कटिंग के मिरर पड़े हुए थे जो मैंने इसमें लगाए। पहले आप बिना ग्लू के लगा के देखिए, उसके बाद आप इसमें मिरर लगाइए। फिर मिरर लगाने के बाद मैंने इसे ड्राई होने दिया और मेरा ये lippan आर्ट बनके तैयार हो गया। तो मेरा ये समझाने का तरीका और lippan आर्ट मेरा अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट भी करना मत भूलिएगा।